सबसे पहले इस नुस्खे को बनाने के लिए हमने दोस्तों यहाँ पर लिया है आंवला पाउडर। अगर आप इसे यूज करना चाहते हैं तो आप साबुत आंवले को पीस कर भी यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आप कच्चे आंवले का यूज करना चाहते हैं तो ऐसे भी आप उसका पेस्ट बनाकर यूज कर सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर मार्केट वाला आंवला का पाउडर ले रखा है, इसे हम यूज करना आपको बता रहे हैं। आंवला पाउडर बालों को लंबा घना मजबूत बनाता है। साथ ही साथ अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बाल झड़ने की समस्या से आप परेशान हो चुकी हैं, तो आपको आंवला ज़रूर यूज करना चाहिए। इससे आपके बाल काले भी होंगे। अगर ऐसे में सफ़ेद हो रहे हैं या फिर उम्र के साथ सफ़ेद हो रहे हैं तो ऐसे में भी आंवला पाउडर बहुत ही कारगर है, बहुत ही लाभकारी है आपके बालों के लिए। केवल एक चम्मच आंवले पाउडर को लेना है और अगर आप आंवले, कच्चे आंवले को यूज कर रहे हैं तो आप कम से कम एक से दो आंवले को पेस्ट बनाकर यूज कर सकती हैं। बहुत ज़्यादा नहीं, केवल एक चम्मच पाउडर भी आप यूज कर सकती हैं। नेक्स्ट आपको दोस्तों लेना है एलोवेरा जेल। ध्यान रखना है, हमने यहाँ पर एलोवेरा जेल जो ले रखा है वो मार्केट वाला एलोवेरा जेल ले रखा है और अगर आपके पास एलोवेरा का पौधा है तो आप उस पौधे से भी एलोवेरा जेल को निकाल कर यूज कर सकती हैं और अगर नहीं है तो आप मार्केट वाले अच्छे किसी एलोवेरा जेल का यूज कर सकती हैं। आपने इसका यूज तो फेस पर किया होगा, क्योंकि फेस के लिए, स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है एलोवेरा जेल। लेकिन अगर आप तरीके से अपने बालों पर एलोवेरा जेल का यूज करती हैं तो विश्वास मानिए आपके बालों की Growth बहुत ही अच्छी होगी। आपने जो हमने आंवले पाउडर को ले रखा था कटोरी में, उसमें आपको कम से कम एक चम्मच एलोवेरा जेल डालना है दोस्तों। एक चम्मच एलोवेरा जेल डालकर इसे अच्छे से मिलाना है। और अगर आप घर पे एलोवेरा का पौधे से आप जेल को निकाल रहे हैं तो दो से तीन चम्मच अच्छे से पेस्ट बनाकर उस जेल का, उसके बाद आपको इस पाउडर में डालकर अच्छे से मिला लेना है। इसे आप अच्छे से जब मिला लेंगे तो बालों पर लगाने में भी आसानी होगी और बालों की Growth भी बहुत ही अच्छी होगी इससे, क्योंकि एलोवेरा में फैटी एसिड और अमीनो एसिड भरपूर मात्रा में होते हैं। नेक्स्ट आपको इस नुस्खे को बनाने के लिए दोस्तों लेना है कोकोनट ऑयल, यानी कि आपको नारियल का तेल लेना है इस नुस्खे को यूज करने के लिए, क्योंकि बालों में तेल लगाना बहुत ही ज़रूरी है। और तरीके से अगर आप नारियल तेल को अपने बालों में लगा लेती हैं तो आपके बालों की Growth तो होगी ही होगी, साथ ही साथ अगर आपके बाल पतले हैं, घने नहीं हो रहे हैं या फिर आपके बाल छोटे हैं, लंबे नहीं हो रहे हैं, तो ऐसे में नारियल तेल बहुत ही लाभकारी है। एक प्राकृतिक टेक्सचर को बनाए रखता है बालों का, जिससे आपके बालों की Growth होती है। रूखे बाल होते हैं या फिर आपके बाल बेजान होकर टूट रहे हैं तो ऐसे में भी बहुत ही कारगर है। दोस्तों आपको हम यहाँ पर केवल एक चम्मच नारियल तेल को ले रहे हैं। आप अपने बालों के अनुसार नारियल तेल को लीजिएगा, क्योंकि कुछ लोगों के बालों में ऑयल ज़्यादा लगता है बालों की लंबाई की वजह से, या फिर बाल अगर बहुत ज़्यादा रूखे हैं तो ऐसे में भी ऑयल ज़्यादा लग सकता है। तो अपने बाल के अनुसार आपको ऑयल को ले लेना है और इस मिक्सचर में, इस पेस्ट में आपको मिला लेना है। मेहनत आपको केवल इतनी सी करनी है कि इसे आपको अच्छे से मिलाना है। जब आप इसे अच्छे से मिला लेंगे तो बालों में भी लगाने में आसानी होगी और इन तीनों चीज़ों के गुण आपस में मिल जाएंगे, जिससे आपके बालों पर तीन गुना तेज़ी से बालों की Growth होगी दोस्तों, अगर आप तरीके से इसे यूज करती हैं तो। जब आप इसे अच्छे से मिला लेंगे तो आपका नुस्खा बिल्कुल बनकर रेडी है। तो चलिए जान लेते हैं इसे लगाना कैसे या फिर यूज कैसे करना है अपने बालों पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं और अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिले तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, इस नुस्खे को आप कम से कम दो से तीन सप्ताह यूज करिएगा और सप्ताह में केवल एक से दो दिन ही आपको यूज करना है। आपको इसे आप रात में सोने से पहले भी लगा सकते हैं या फिर नहाने से पहले कम से कम एक घंटे पहले आपको इसे अच्छे से अपने स्कैल्प पर और बालों पर लगा लेना है। फिर अपने बालों को नॉर्मली जैसे आप शैम्पू करते हैं, जो भी शैम्पू आप अपने बालों पर यूज करते हैं उस शैम्पू का आप यूज करके बालों को अच्छे से वॉश करिए।